Hey guys, welcome you all once again. आज हमारा टॉपिक रहेगा anti defection law. तो ये काफ़ी चर्चित टॉपिक है, इसके बारे में हम आए दिन एक महीना दो महीने बाद न्यूज़ में सुन ही लेते हैं। अब आज इस वीडियो में complete from A to Z जितना भी anti defection law के बारे में प्रोविजंस हैं हम सब कवर करेंगे, और ये वीडियो ज़्यादा लंबा भी नहीं होगा और ये शॉर्ट में ही एक law है, इसके बारे में हम कंप्लीट जान जाएँगे इसी वीडियो में। आ, तो हम शुरू करते हैं और जानते हैं। तो देखिए, पहले समझिए anti defection law जो है ना, अगर हम आम बोलचाल में बोले इसकी ज़रूरत क्यों पड़ गई, क्योंकि हम देखते हैं कि मूवेबल प्रॉपर्टीज़ के लिए हमारे पास सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट है, ठीक है। इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ के लिए हमारे पास ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट है। अब एक नया ट्रेंड चला है कि भाई एक नया प्रोडक्ट आया मार्केट में जिनका नाम है M L A and M P, तो इनको कंट्रोल करने के लिए ये भी अब बिक जाते हैं, तो इनको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है, क्या लाया गया, anti defection law. ये बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज में था और इसका पॉलिटिकल मोटिव बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए हम शुरू करते हैं, अपना law कॉन्सेप्ट शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका थोड़ा इंट्रोडक्शन जानते हैं। इंट्रोडक्शन में है कि ये 52nd constitutional amendment act से लाया गया था, ठीक है, जो 1985 में आया था। सेकंड is कि इस law ने 10th schedule constitution में ऐड किया, मतलब ये हम बोलते हैं anti defection law. तो ये law तो है बट ये कोई एक्ट नहीं है, और एक्ट नहीं है तो, तो हमने इसके लिए एक अलग से अनुसूची बनाई constitution में। जैसे हम जानते हैं कि 12 हमारे पास शेड्यूल्स हैं, तो उन्हीं में से 10th schedule जो था 1985 में, उसमें हमने ऐड किए सारे प्रोविजंस anti defection law से रिलेटेड, ठीक है। Third one is provision of this law is contained in 10th schedule itself, मतलब 10th schedule में ही जो कुछ लिखा है इसके बारे में वही लिखा है, कोई एक्ट अलग से नहीं है। एंड टोटल 8 सेक्शंस हैं, या फिर पॉइंट्स बोलिए या फिर सेक्शन बोलिए, तो 8 पॉइंट्स में इसको पूरा कवर किया गया है। And it provides for disqualification of member of parliament and state legislatures on the ground of defection. मतलब इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ ये है क्या। देखिए, डिफेक्शन का मतलब है कि जैसे कोई हमने वोट दिया, हमने सपोज एक स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का इलेक्शन है, हमें सीएम चुनना है, ठीक है, सीएम वाले इलेक्शन है एक स्टेट में, हमने सीएम तो हम चुनते नहीं है, हम तो क्या चुनते हैं, mla चुनते हैं ना, जो सीएम होता है वो भी एक mla होता है। तो हमने mla चुना, ठीक है, उन्होंने अब जीत गया, सपोज बहुत सारे mla जो है जीते, अब उन्होंने जीतने के बाद क्या किया कि उन्होंने अपनी पार्टी चेंज कर ली। अब पार्टी चेंज कर ली तो इससे तो देखिए पार्टी का नुकसान हो गया, पार्टी जिसके पास मेजोरिटी थी, अब कुछ मेंबर शिफ्ट हो गए तो उनके पास तो मेजोरिटी गई, मेजोरिटी गई मीन्स उनकी गवर्नमेंट गई। तो ये क्या है, अब वो जीते पार्टी के नाम पे और उन्होंने पार्टी से बगावत कर दी, तो इसी चीज़ को कंट्रोल करने के लिए anti defection law लाया गया था। I hope आपको ये क्लियर होगा। अब यही स्टेट लेजिस्लेचर का मैंने आपको बताया, सेम पार्लियामेंट के केस में है जहाँ पे हम प्रधानमंत्री चुनते हैं, ठीक है, वहाँ पे क्या होता है, mp चुने जाते हैं।
तो वहाँ पे भी सेम इसी यही कॉन्सेप्ट लगता है। अब हम आगे चलते हैं थोड़ा। इसमें देखिए, अभी जो law बनाया गया है जिसमें एट सेक्शन है, एट पॉइंट्स हैं। फर्स्ट सेक्शन में इसमें जो भी इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको वो बताऊंगा, और ज़्यादा इसको हम क्लटर नहीं करेंगे, बिल्कुल ईजी लैंग्वेज में रखेंगे और law प्रोविजंस के साथ रखेंगे। सेक्शन टू एक इंपॉर्टेंट है। सेक्शन वन में इसमें डेफिनेशंस हैं, वो ज़्यादा मायने नहीं रखती है। सेक्शन टू इंपॉर्टेंट है, ये कहता है disqualification on ground of defection. पढ़ते हैं, subject to the provisions of para four and five, a member of a house belonging to any political party shall be disqualified for being a member of the house. अब देखिए, किसी भी मेंबर को डिस्क्वालीफाई कब किया जाएगा? First point, if he has voluntarily given up his membership of such political party. अगर उसने खुद ही मेंबरशिप त्याग दी कि मैं बीजेपी छोड़ता हूँ, मैं कांग्रेस छोड़ता हूँ, कोई भी पार्टी हो सकती है, तो वो गया, उस पार्टी से गया तो मेंबरशिप खत्म, दैट्स इट, सिंपल। सेकंड बोलता है अगर उसने पार्टी के द्वारा बताए गए, जैसे हम सुनते हैं विप जारी किया किसी पार्टी ने, विप का मतलब होता है एक स्पेशल ऑर्डर जारी किया है कि आपको इस दिन प्रेजेंट होना है और इसको वोट करनी है। सपोज अभी प्रेसिडेंट इलेक्शन में, जैसे प्रेसिडेंट के इलेक्शन होते हैं, उसमें क्या होता है, उसमें यही होता है कि एक पार्टी ने अपना प्रेसिडेंट कैंडिडेट चुना, अब उसने अपने सारे mla mp को विप जारी करके बोला कि आपको इस दिन प्रेजेंट होना पड़ेगा। विप का मतलब है ऑर्डर जो कि आपको मानना ही पड़ेगा। अगर आपने वो नहीं माना, आपने पार्टी के अकॉर्डिंग वोट नहीं दिया, तो आप डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। ठीक है, सेकंड पॉइंट सिंपली इतना ही कहता है। और ये सेम केस जैसे मैंने बताया आपको mla, वैसे ही mp के केस में लगेगा। ठीक है, next is an elected member of a house who has been elected as such otherwise than as a candidate set up by any political party shall be disqualified for being a member of the house if he joins any political party after such election. जिसका सारा मुद्दा है वो यही चीज़ है, यही चीज़ है, मतलब एन इलेक्टेड मेंबर। पहले तो इलेक्टेड मेंबर होना चाहिए हाउस का। जैसे हमें पता है कि हाउस में दो तरीके के मेंबर्स होते हैं, एक होता है इलेक्टेड, सेकंड होता है नॉमिनेटेड। ठीक है, राज्यसभा के केस में बारह नॉमिनेटेड होते हैं। अब लोकसभा के केस में दो होते थे एंग्लो इंडियंस, बट वो प्रोविजन हटा दिया, आपको पता होगा। तो इसमें क्या है, इलेक्टेड मेंबर्स की बात हो रही है, उसमें क्या है कि who has been elected as otherwise as a candidate set up by any political party shall be disqualified for being a member of the house if he joins any political party after such election. अगर इलेक्शन के बाद उसने कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ली उस पार्टी के सिवाय जिसमें वो था, तो उसको क्या कर दिया जाएगा, डिस्क्वालीफाई, सिंपल। ऐसे ही थर्ड पॉइंट नॉमिनेटेड मेंबर के बारे में बोलता है। ये कहता है कि नॉमिनेटेड मेंबर कब डिस्क्वालीफाई होगा, इसकी थोड़ी सी कंडीशन अलग है, क्योंकि नॉमिनेटेड मेंबर्स में थोड़ा सा रोल अलग हो जाता है, वो उनकी थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस भी है, वो वोट नहीं दे सकते और भी कई सारी चीज़ें। तो यहाँ पे बोला जाता है कि ये डिस्क्वालीफाई तब होंगे अगर इन्होंने जिस पॉलिटिकल पार्टी ने इनको नॉमिनेट किया था After the expiry of 6 months from the date on which he takes his seat after complying the requirements of article 99। देखिए आर्टिकल 99 एंड 188 इसमें कंफ्यूज मत होना, ये सिंपल से वो-, इनकी ओथ एंड एफर्मेशंस के बारे में बताता है। जैसे उन्होंने शपथ लेके वो mp बने या mla बने, ठीक है, उसके 6 महीने के बाद अगर वो कोई और पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है, वो डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। सिंपल सिंपल। पर सबसे मेन हमारे लिए इलेक्टेड वाला रहता है, क्योंकि इलेक्टेड वालों का ही मसला चलता है। ये तो कितने ज़रा से मेंबर होते हैं, इनमें कोई ज़्यादा दिक्कत कभी होती नहीं है। सेक्शन 4 इंपॉर्टेंट है, ये कहता है disqualification on ground of defection not to apply in cases of merger. यही सारा विवाद है, यही बहुत इंपॉर्टेंट। ये कहता है अगर आप मर्ज हो रहे हैं तो उसको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जा सकता। कैसे, पढ़ के देखते हैं। A member of a house shall not be disqualified where his original political party merges with another. जैसे हम कहते हैं कि एक ने दूसरी पार्टी को सपोर्ट दे दिया, जैसे किसी राज्य में, अ, सोचिए कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी को सपोर्ट दे दिया, या फिर और भी छोटी पार्टी है शिवसेना को दे दिया, तो ये क्या है, बीएसपी को दे दिया, एसपी को दे दिया, ये क्या चीज़ें हैं, ये मर्ज हुई है, ठीक है। एक पॉलिटिकल पार्टी ने अपनी सहमति से ये कोशिश करी है कि हम उसको सपोर्ट दे और वो सरकार बनाए, मतलब मिलके वो सर, गठबंधन की सरकार, ठीक है। गठबंधन की सरकार में एक पार्टी ने दूसरी पार्टी ज्वाइन करी, तो यहाँ पे किसी भी पार्टी का स्टेटस डिस्क्वालीफाई नहीं होने वाला है, ठीक है। इसमें कहता है, अ, and he claims that he and any other member of his original party have become members of such politic, other political party as the case may be of a new political party form. या तो वो एक नई पॉलिटिकल पार्टी बनाते दोनों मिलके नया नाम, या तो अपने अपने नाम से रहें, तब भी कोई भी कंडीशन हो, अगर पूरी पार्टी नहीं ज्वाइन कर ली है तो वो डिस्क्वालीफाई नहीं होता है। सेकंड पॉइंट कहता है have not accepted the merger and opted to function as a separate group. अगर वो मर्जर नहीं स्वीकार करते हैं, मर्जर मीन्स कि, अ, दोनों ने एक नया नाम रख लिया, मर्ज नहीं हुए, सेपरेट सेपरेट है पर, अ, सपोर्ट कर रहे हैं, तो वो उस केस में भी ये डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होता है। तो सेक्शन 4 उन केसेस की बात करता है जिसमें डिफेक्शन नहीं लगेगा, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखिए इसका जो सेकंड पॉइंट है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा पूरे law में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, मतलब anti defection law में। Uh, for the purpose of sub-, uh, para 1 of this paragraph, the merger of the original political party of a member of a house shall be deemed to have been taken place if and only if not less than two-thirds of the member of state legislature party concerned have agreed to such merger. मतलब, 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 मतलब समझिए, इसमें कहता है आपने एक पार्टी दूसरी पार्टी में मर्ज कर दी, कोई दिक्कत नहीं है, डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगा। लेकिन कब नहीं होगा? जब आपके एटलीस्ट 2/3 मेंबर्स उस मर्जर के लिए सपोर्ट दे दें, ठीक है। अगर कोई कहते नहीं नहीं हम मर्जर नहीं चाहते, जैसे mla से मिलके पार्टी बनी है, कई सारे mla ने कहा कि हम ठीक है मर्जर चाहते हैं इनके साथ, कईयों ने कहा हम नहीं चाहते। अब कईयों ने मना कर दिया, तो वो जो जो हाँ बोल रहे हैं ना वो टू थर्ड या उससे ज़्यादा ही होने चाहिए। अगर वो टू थर्ड से कम हुए तो उनका डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगा। सिंपल सी बात, सिंपल। यही सारा पॉइंट ऑफ कंसर्न होता है, यही सारा इशू होता है हमेशा। और अभी आप करंट के इशू में भी देख रहे होंगे, शिवसेना का जो इशू चल रहा है महाराष्ट्र में, सेम यही है, ठीक है। वो चाहते हैं कि टू थर्ड एटलीस्ट उनके साथ आ जाए, तब जाके वो डिस्क्वालिफिकेशन से बच जाएंगे। अदरवाइज जो वो mla बने हुए हैं वो भी अपनी पोस्ट खो देंगे, उनको क्या मिलेगा, कुछ नहीं। तो ये चीज़ है, टू थर्ड होने चाहिए। और ये सेक्शन 4 बताता है सब क्लॉज 2। आगे चलते हैं, सेक्शन 5 ये कुछ एग्जेम्पशन देता है। ये एग्जेम्पशन सिंपल इतना देता है कि देखिए जो स्पीकर है, डेप्यूटी स्पीकर, चाहे वो पूरे पार्लियामेंट की बात है, मतलब लोकसभा का, या फिर चेयरमैन, डेप्यूटी चेयरमैन राज्यसभा, ऐसे ही स्टेट लेजिस्लेचर के जो भी हैं, इन पर डिस्क्वालिफिकेशन नहीं लगता। अब क्यों नहीं लगता? रीज़न बहुत ही सिंपल है, क्योंकि जब ये एक पोस्ट पे पहुंच जाते हैं, पोस्ट मीन्स जैसे पहले ये सिर्फ mla या mp थे, सपोज पहले ये सिर्फ mp थे, अब इन्हें स्पीकर ऑफ द लोकसभा चुन लिया गया, तो ये अब स्पीकर सिर्फ उस पार्टी के नहीं है, अब ये पूरे हाउस के हो गए, मतलब पूरे लोकसभा के हैं, तो इनको, इन पे डिस्क्वालिफिकेशन नहीं लगता। अगर वो पार्टी चेंज भी कर दे बाद में, बनने जैसे वो बने हुए हैं, पार्टी चेंज कर देगी या फिर पार्टी ही त्याग दे, तो उसमें डिस्क्वालिफिकेशन नहीं लगता, वो अपनी पोस्ट में बने रहते हैं। सेक्शन 6 कहता है decision on questions as to disqualification on ground of defection. If any question arises as to whether a member of a house has become subject to disqualification under this schedule, the question shall be referred to the decision of the chairman or as the case may be speaker. मतलब ये क्वेश्चन डिस्क्वालिफिकेशन का कौन सेटल करेगा इनके बीच में, जो भी उस हाउस के हेड होंगे, मतलब राज्यसभा है तो चेयरमैन, लोकसभा है तो अपने स्पीकर, ठीक है। Now section 7, ये इंपॉर्टेंट तो नहीं है बट हाँ, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट ने इसको डिस्क्वालीफाई कर दिया, इस सेक्शन को हटा दिया, इसलिए ये थोड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है। इसमें सिंपल से कहा था कि कोई भी कोर्ट इस इशू में नहीं पड़ेगा कि किसको डिस्क्वालिफिकेशन करना है क्या है, इस मैटर में पड़ेगा ही नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कियोतो होलोहोन वर्सेस जाची हिल्लू, I think ये सही है, एंड अदर्स 1992 में सुप्रीम कोर्ट ने इस, अ, सेक्शन, अ, जो इन्होंने 7 डाला हुआ है इसको हटा दिया, कहा कि भैया आप कुछ भी कीजिए हमें नहीं हटा सकते आप। देखिए सुप्रीम कोर्ट की बहुत ही वाइड पावर्स है, उसने कहा किसी भी कोर्ट को आप नहीं हटा सकते, आप तो फिर ऐसा कुछ भी तहलका मचा देंगे, आफ्टर ऑल कौन देखेगा सारी व्यवस्था, सुप्रीम कोर्ट भी तो देखेगा, इसलिए इस जो पॉइंट है सेक्शन 7 हम इसे बोल सकते हैं, इसको हटा दिया गया। Uh, this is the end of the video. यही इसमें 8 पॉइंट्स थे, बट 7 तक जितने भी मैंने आपको बताए हैं यही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इससे ज़रा सी भी नॉलेज मिली हो तो प्लीज़ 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 इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।